ओम जय श्री हरि विष्णु। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, मकर संक्रांति, भगवान सूर्यदेव जब मकर राशि में प्रवेश करते हैं उस दिन मकर संक्रांति का पावन पर्व मनाया जाता है और मकर संक्रांति को सनातन धर्म में बहुत ही पवित्र और बहुत ही पुण्य देने वाला पर्व माना गया है। मकर संक्रांति के दिन ही भगवान सूर्यदेव दक्षिणायन से उत्तरायण होते हैं और इसलिए मकर संक्रांति के दिन को अत्यंत पवित्र दिन माना गया है और इसलिए पवित्र नदियों में स्नान करने का और दान देने का मकर संक्रांति के दिन विधान बताया गया है और प्रत्येक वर्ष की 14 जनवरी को मकर संक्रांति का पावन पर्व मनाया जाता है। लेकिन इस बार मकर संक्रांति के पर्व को लेकर बहुत अधिक संशय लोगों के मन में है कि 14 जनवरी को मकर संक्रांति मनाई जाएगी या 15 जनवरी को मकर संक्रांति का पावन पर्व मनाया जाएगा। तो आज की वीडियो में मकर संक्रांति से संबंधित संपूर्ण और सही जानकारी आपसे शेयर करने वाली हूँ। मकर संक्रांति कब मनाई जाएगी, 14 जनवरी को या 15 जनवरी को, पुण्यकाल का समय क्या रहेगा, महापुण्यकाल का समय क्या रहेगा और संक्रांति का पल क्या रहेगा, मतलब किस समय में भगवान सूर्यदेव मकर राशि में प्रवेश करने वाले हैं, वो समय क्या होगा, क्योंकि इसी के अनुसार मकर संक्रांति मनाई जाती है। और इसके साथ ही धार्मिक शास्त्रों के अनुसार मकर संक्रांति का महत्व क्या होता है, आज हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, किन चीज़ों का दान करना चाहिए, किस समय आपको दान करना चाहिए और कौन सी वो गलतियां हैं जो आज हमें भूल से भी नहीं करनी चाहिए, ये संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी ज़रूर कीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। तो सबसे पहले बात करते हैं मकर संक्रांति के महत्व के बारे में। दोस्तों, मकर राशि भगवान शनिदेव की राशि है और भगवान सूर्य जब शनिदेव की राशि में अपने पुत्र की राशि में प्रवेश करते हैं तो इसे मकर संक्रांति के नाम से जाना जाता है और इसे बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि आज के दिन, मतलब मकर संक्रांति के दिन, अगर कोई पिता अपने पुत्र से मिलने जाता है, उसके घर जाता है, तो पुत्र के सभी कष्ट, सभी दुख समाप्त हो जाते हैं। इसलिए आज के दिन हर पुत्र को चाहिए कि वो अपने पिता के चरण स्पर्श करके उनका आशीर्वाद ले और इसके अलावा पिता के समान सभी व्यक्तियों का सम्मान करें। तो आज का दिन बहुत श्रेष्ठ माना जाता है, पिता और पुत्र के मिलन का दिन माना जाता है, इसलिए भी आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। और इसके अलावा भगवान सूर्यदेव उत्तरायण होते हैं। दक्षिणायन से उत्तरायण होना भगवान सूर्यदेव का बहुत महत्वपूर्ण माना गया है। सूर्य के उत्तरायण होने के महत्व को बतलाते हुए भगवान श्री कृष्ण ने भगवत गीता में स्वयं कहा है कि उत्तरायण के छह माह के शुभ काल में जब सूर्यदेव उत्तरायण होते हैं तब पृथ्वी प्रकाशमय होती है और उत्तरायण के इस प्रकाश में देह त्याग करने वाले मनुष्य का मतलब जो भी मनुष्य इस समय में मृत्यु को प्राप्त करता है उसका पुनर्जन्म नहीं होता, वह ब्रह्म को प्राप्त करता है। और जैसा कि पौराणिक कथा के अनुसार आप जानते भी होंगे कि भीष्म पितामह ने इच्छा मृत्यु होने के बावजूद भी छह महीने तक मृत्यु सैया पर पड़े हुए भगवान सूर्यदेव के उत्तरायण होने का इंतजार किया। और जब भगवान सूर्यदेव मकर संक्रांति के दिन उत्तरायण हुए तो मकर संक्रांति के दिन ही भीष्म पितामह ने अपने शरीर का त्याग किया था, जबकि उन्हें इच्छा मृत्यु का वरदान प्राप्त था, वो जब चाहे मृत्यु को प्राप्त कर सकते थे, लेकिन फिर भी उन्होंने भगवान सूर्यदेव के उत्तरायण होने का इंतजार किया। तो आप समझ सकते हैं कि ये दिन कितना अधिक महत्वपूर्ण होता है। इस दिन किए गए स्नान का, दान का जन्मों जन्मों तक फल प्राप्त होता है। ऐसा कहा जाता है कि आज जो भी हम दान करते हैं उसका सौ गुना होकर हमें जन्म जन्मांतर तक प्राप्त होता है। और अब बात करते हैं कि मकर संक्रांति कब मनाई जाएगी। तो देखिए, मकर संक्रांति मनाई जाती है जब भगवान सूर्यदेव मकर राशि में प्रवेश करते हैं, मतलब जिस दिन भगवान सूर्यदेव मकर राशि में प्रवेश करते हैं उसी दिन मकर संक्रांति मनाई जाती है। तो इस बार भगवान सूर्यदेव राशि परिवर्तन कर रहे हैं रात्रि काल में। 14 जनवरी की रात्रि में आठ बजकर इक्कीस मिनट पर भगवान सूर्यदेव मकर राशि में प्रवेश करेंगे और इसलिए सूर्योदय कालीन तिथि हमें 15 जनवरी को प्राप्त हो रही है और इस बार मकर संक्रांति का पर्व 15 जनवरी को मनाया जाएगा। और इसलिए मकर संक्रांति का जो स्नान होता है, जैसे कि पवित्र नदी में आप स्नान करना चाहते हैं या दान देना चाहते हैं, जो भी मकर संक्रांति के निमित्त कार्य किए जाते हैं वो 15 जनवरी को ही किए जाएंगे। और अब बात करें कि दान देने का, स्नान करने का शुभ मुहूर्त क्या होगा। तो देखिए, मकर संक्रांति के दिन वैसे तो पूरा ही दिन शुभ माना जाता है, लेकिन मकर संक्रांति के दिन पुण्यकाल का और महापुण्यकाल का समय विशेष रूप से बहुत महत्वपूर्ण होता है। इस विशेष समय में अगर आप स्नान करते हैं किसी पवित्र नदी में या फिर दान देते हैं या कोई भी शुभ कर्म करते हैं तो उसका फल आपको सौ गुना होकर जन्म जन्मांतर तक प्राप्त होता है। इसलिए पुण्यकाल और महापुण्यकाल का समय विशेष रूप से बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो 15 जनवरी को पुण्यकाल का समय है सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से दोपहर में बारह बजकर तीस मिनट तक। ये पाँच घंटे चौदह मिनट का समय है जो विशेष रूप से बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप स्नान करते हैं, दान करते हैं तो इस विशेष समय में अगर आप दान करते हैं या पवित्र नदी में स्नान करते हैं तो उसका फल आपको बहुत अधिक प्राप्त होता है। अब बात करें महापुण्यकाल के समय के बारे में। देखिए, महापुण्यकाल एक बहुत ही शुभ समय होता है, मतलब पुण्यकाल का समय पाँच घंटे चौदह मिनट का है, लेकिन महापुण्यकाल का समय सात बजकर पंद्रह मिनट से नौ बजकर पंद्रह मिनट तक है, कुल दो घंटे का समय है। तो जैसा कि नाम से ही पता चलता है महापुण्यकाल, मतलब इस समय में जो भी पुण्य कर्म आप करते हैं, कोई स्नान करते हैं, दान करते हैं, कोई भी शुभ कर्म करते हैं, कोई मंत्र जप करते हैं, भगवत गीता का पाठ करते हैं, कोई भी शुभ कर्म करते हैं तो उसका पुण्य आपको बहुत अधिक होकर प्राप्त होता है।
और इसलिए महापुण्य काल को शास्त्रों के अनुसार अत्यंत श्रेष्ठ और शुभ मुहूर्त माना गया है। तो इस समय में आप स्नान करें, दान करें, बहुत अधिक श्रेष्ठ होगा। लेकिन अगर आप इस समय के भीतर नहीं कर पाते हैं, जो कि सिर्फ नौ बजकर पंद्रह मिनट तक ही है, तो हो सकता है कि आप इस समय में ना कर पाएँ। अगर आप नहीं कर पाते हैं तो बारह बजकर तीस मिनट तक दोपहर में पुण्यकाल का समय है, आप इस समय तक ज़रूर कर लीजिए। तो ये कुछ विशेष समय होते हैं संक्रांति के दिन जो बहुत शुभ माने गए हैं, लेकिन इसके अलावा भी पूरा दिन बहुत शुभ होता है। और अब बात करते हैं कि आज हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो देखिए, मकर संक्रांति का दिन आप सभी जानते हैं स्नान दान के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। अगर आप किसी पवित्र नदी में स्नान करने के लिए जा पाते हैं, जैसे कि प्रयागराज में अभी कुंभ चल रहा है, अगर आप जा पाते हैं अत्यंत ही श्रेष्ठ है। किसी भी पवित्र नदी में जो आपके घर के आसपास हो, जहां आप आसानी से जा पाते हैं, तो आप पूरा प्रयास करें कि ऐसे स्थान पर जाकर स्नान करें। लेकिन अगर आप नहीं कर पाते हैं ऐसा, तो अपने घर में भी स्नान कर सकते हैं आप, चाहे तो शुद्ध जल से भी स्नान कर सकते हैं या फिर किसी भी पवित्र नदी का जल अगर आपके पास उपलब्ध हो, जैसे कि गंगा हो या कोई भी नदी, तो उसे स्नान के जल में मिलाकर और स्नान कर सकते हैं। और स्नान करने के बाद सबसे पहले भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करें, फिर अपने घर के मंदिर में जो भी आप नित्य की पूजा है कर लीजिए। और इसके बाद अपनी इच्छा के अनुसार, अपनी क्षमता के अनुसार आपको दान करना चाहिए। मकर संक्रांति के दिन आप तिल का दान कर सकते हैं, गुड़ का दान कर सकते हैं और तिल या गुड़ से बने हुए मिठाइयों का या लड्डू का दान कर सकते हैं। और हाँ, मकर संक्रांति के दिन विशेष रूप से खिचड़ी की सामग्री का दान किया जाता है। आप चाहें तो खिचड़ी बनाकर भी दान कर सकते हैं। और इसके अलावा गर्म वस्त्रों का दान आप कर सकते हैं, जैसे कि अभी सर्दियों का मौसम है तो कंबल का दान कर सकते हैं, स्वेटर का दान कर सकते हैं, किसी भी गरीब को, किसी भी ज़रूरतमंद को आप दान कर सकते हैं या किसी ब्राह्मण को, किसी मंदिर के पुजारी को दान कर सकते हैं। तो दान अपनी क्षमता के अनुसार, अपनी इच्छा के अनुसार आप कितनी भी संख्या में कर सकते हैं और किसी भी वस्तु का दान कर सकते हैं। अब बात करें कि आज कौन से कार्य है जो नहीं करने चाहिए, तो जैसे मैंने आपको शुरू में ही बताया, आज के दिन जो भी हम शुभ कर्म करते हैं उसका फल हमको जन्म जन्मांतर तक प्राप्त होता है। और इसी प्रकार से अगर आज कोई भी गलत कार्य करते हैं, कोई भी ऐसा कार्य करते हैं जिससे कि दूसरों को दुख हो, तो उसका फल भी आपको सौ गुना होकर जन्म जन्मांतर तक प्राप्त होता है। इसलिए आज के दिन विशेष रूप से कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। घर में किसी भी प्रकार से कलह क्लेश ना हो, इस बात का ध्यान रखिए। क्रोध नहीं करना चाहिए, किसी की निंदा नहीं करनी चाहिए, किसी को भी अपशब्द नहीं कहना चाहिए। और हाँ, विशेष रूप से आज के दिन घर में मांस मदिरा इत्यादि का सेवन नहीं करना चाहिए। घर में शुद्ध और सात्विक भोजन बनाइए। संभव हो तो किसी ब्राह्मण को घर बुलाकर भोजन कराना चाहिए, लेकिन अगर ऐसा संभव न हो तो किसी ब्राह्मण के निमित्त दान की सामग्री जरूर निकालिए।
आज के दिन भूखे जीवों को भोजन कराइए और किसी गरीब की ज़रूरतमंद की मदद कीजिए। इन शुभ कर्मों से आपको समस्त प्रकार के पाप कर्मों से मुक्ति मिल जाती है और जन्म जन्मांतर के लिए आप पुण्य कर्म संचित कर लेते हैं। तो बहुत ही पवित्र मानी जाती है मकर संक्रांति और इसलिए आज के दिन हमें इन सभी बातों का ध्यान जरूर रखना चाहिए। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपके लिए अवश्य उपयोगी होगी और मकर संक्रांति से जुड़ा अगर आपका कोई और भी प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।